बच्चों, प्राचीन समय से ही यदि हम जब से मनुष्य की उत्पत्ति हुई है, इस जी पृथ्वी पर जीवन की उत्पत्ति हुई है, तब से बात करें तो हम देखते हैं कि कृषि जो है वो प्राचीन समय से ही चली आ रही है। कृषि का कार्य पहले से ही किया जा रहा है। अब हम ये देखते हैं कि हमारा भारत जो है वो एक कृषि प्रधान देश है और हम ये देखते हैं भारत की अधिकांश जनसंख्या कृषि पर ही डिपेंड है, निर्भर है। कृषि कार्य से ही उनका जीवन यापन होता है। तो जब हम अपने देश के विषय पर बात कर रहे हैं तो चूँकि हमने देखा कि बहुत सारे लोगों का लगभग तीन चौथाई जनसंख्या जो है वो कृषि पर निर्भर है, तो कृषि के विषय पर चर्चा करना हमारे लिए बहुत आवश्यक हो जाता है। हम देखते हैं कि कृषि जो है ये सिर्फ जीवन यापन का साधन ही नहीं है, ये हमारे देश की अर्थव्यवस्था की आधारशिला है। इसी पर हमारी देश की अर्थव्यवस्था जो है खड़ी है, हम ये भी कह सकते हैं। तो हम देखते हैं कि हमारे देश में या भारत के लिए कृषि का क्या महत्व है, कृषि कार्य का क्या महत्व है। हमारे भारत में कृषि न केवल एक परंपरागत व्यवसाय है, बल्कि हमने कहा कि यहाँ के लोगों के जीवन यापन का माध्यम है, उनका आधार है। अब इस बात का अंदाज़ा हम इसी बात से लगा सकते हैं कि हमारे देश की लगभग 55% जनसंख्या जो है वो कृषि कार्य पे लगी हुई है और जनसंख्या को इस पूरी लगभग 55% 55% जनसंख्या को ये कार्य जो है ये प्रदान करती है या कार्यशील श्रमिक जो है वो इसी में लगे हुए हैं। हम देखते हैं कृषि जो है ये हमारे पूरे जनसंख्या जो है उसकी उदर पूर्ति का माध्यम है। राष्ट्रीय आय में देखें इसका क्या योगदान है, तो राष्ट्रीय आय में लगभग 46% जो है वो कृषि से ही प्राप्त होती है। हमारी पूरे देश की श्रम शक्ति, मतलब हमारे देश में जितनी भी कार्यशील जनसंख्या है उसमें श्रम शक्ति का लगभग 64% जो है वो प्रत्यक्ष रूप से कृषि कार्य में लगी हुई है। और हम देखते हैं कि कृषि श्रमिकों का जो दो तिहाई हिस्सा है वो लगभग कुल श्रमिकों का दो तिहाई भाग है। मतलब हम ये कहें कि श्रम शक्ति का 64 परसेंट जो है वो कृषि कार्य में लगा हुआ है। तो कुल जो श्रमिक हैं हमारे देश में उसका दो तिहाई भाग सिर्फ कृषि श्रमिकों का यहाँ पर है। अब जीडीपी में हम बात करें कि भारत की जो जीडीपी है, सकल घरेलू उत्पाद में कृषि का क्या योगदान है, तो सकल घरेलू उत्पाद में जो लगभग 22 प्रतिशत है वो 22 प्रतिशत हिस्सा कृषि से प्राप्त होता है। इन सब के अतिरिक्त हम देखें कि पशुओं का चारा, हम बात कर लें कि यहाँ पशुपालन का कार्य भी किया जाता है, तो इससे पशुओं के लिए चारा, जो अधिकांश बड़े उद्योगों की हम बात करें, चाहे शक्कर उद्योग की बात करें या हम लौह इस्पात उद्योग की बात करें या फिर सूती वस्त्र उद्योग की बात करें, जूट उद्योग की बात करें, वनस्पति तेल, ये सभी जो उद्योग हैं इसमें अधिकांश या महत्वपूर्ण जो है कच्चा माल ये कृषि से ही प्राप्त होता है। बहुत सारे जो कृषि उत्पाद हैं जो देश में उत्पादित किए जाते हैं, उनका अधिकांश हिस्सा जो है वो विदेशों को निर्यात भी किया जाता है और एक्सपोर्ट करने से, निर्यात करने से हमें विदेशी मुद्रा, बहुमूल्य विदेशी मुद्रा की प्राप्ति होती है, जो हमारे अर्थव्यवस्था के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। अब हम देखें कि देश के कुल कृषि निर्यात या हम ये कहें कुल निर्यात में कृषि का जो योगदान है वो लगभग 18 प्रतिशत है। तो इन सभी मतलब हमारे देश की अर्थव्यवस्था में कृषि के इस महत्व को जानकर हम कह सकते हैं कि वास्तव में जो कृषि है वो हमारे भारतीय अर्थव्यवस्था की रीढ़ है, क्योंकि इन सभी चीज़ों के लिए यहाँ जो कृषि का योगदान हमारे देश की अर्थव्यवस्था पर है, तो बहुत सारी चीज़ें कृषि के ही इर्द गिर्द घूमती हैं, इसलिए इसका महत्व तो हमारे लिए और बढ़ जाता है। चाहे हम निर्यात के क्षेत्र में बात करें, राष्ट्रीय आय के क्षेत्र में बात करें, कुल श्रमिकों के विषय में बात करें या जीडीपी में योगदान की बात करें, सभी में हम देखते हैं कि कृषि का योगदान जो है वो महत्वपूर्ण है। भारत एक विशाल देश है और जैसा कि हम सभी को पता है कि ये विशाल देश जो है, यहाँ जलवायु, मिट्टी, स्थलाकृति, इन सभी से संबंधित जो है वो बहुत सारी विभिन्नताएँ देखने को मिलती हैं। कहीं पठारी क्षेत्र है, कहीं मैदानी है, कहीं दलदली क्षेत्र है, कहीं मरुस्थली क्षेत्र मिलता है हमें। मिट्टियों में भी अलग-अलग स्थानों पर अलग-अलग प्रकार देखने को मिलते हैं। जलवायु से संबंधित सभी स्थानों पर भिन्नताएँ देखने को मिलती हैं। तो इन सभी में भिन्नता के कारण यहाँ पर कृषि कार्य में भी हमें भिन्नता देखने को मिलती है, या हम कहें कि कृषि के अलग-अलग प्रकार यहाँ पर हमें मिलते हैं, जिसमें मुख्य प्रकारों की हम बात कर लेते हैं। पहला है आपका निर्वहन या जीवन यापन कृषि, दूसरा है व्यापारिक कृषि, तीसरा शुष्क कृषि और चौथा है आर्द्र कृषि। तो पहले हम बात कर लेते हैं निर्वहन या जीवन यापन कृषि। ये कृषि का वह प्रकार है जिसमें कृषक जो है, या हम ये कहें कि कृषि कार्य का मूलभूत जो उद्देश्य है वो अपने परिवार के जो सदस्य हैं उनका जीवन यापन करना होता है। मतलब कृषि में जो भी उत्पाद लिए जाते हैं, जो भी उत्पादन किया जाता है, उसका महत्वपूर्ण उद्देश्य परिवार का जीवन यापन करना है। किसी भी प्रकार से ये कृषि जो है वो व्यापारिक आधार पर नहीं की जाती। तो जब ये जीवन यापन के उद्देश्य से की जा रही है तो इसका मतलब ये है कि इसमें वो फसलें ली जाएंगी जिसमें सबसे ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन हो। भूमि कम मात्रा में या छोटी भी है तब भी उसमें हमें अधिक से अधिक फसलों का उत्पादन जो है वो प्राप्त हो। ये आ, हमारे भारत की जो है अधिकांश जनसंख्या का भरण पोषण करती है। अब हम इसमें देखते हैं कि जो स्थानांतरित कृषि की हम बात करते हैं या स्थानबद्ध कृषि की बात करते हैं, ये सभी जो कृषि के प्रकार हैं वो इसी जीवन यापन कृषि के अंतर्गत आते हैं। स्थानांतरित कृषि में भी हम क्या देखते हैं कि कृषक या वो लोग जो हैं वो एक स्थान पर जहाँ पर उन्हें उपजाऊ भूमि मिल रही है या वनों को साफ करके वहाँ पर कृषि कार्य करते हैं। फिर जैसे ही उस स्थान की जो उपजाऊपन है वो कम हो जाता है, उसके बाद वो दूसरे स्थान पर चले जाते हैं और किसी दूसरे स्थान के वनों को साफ करके उस भूमि को उपजाऊ बनाकर वहाँ पर कृषि कार्य करते हैं। तो ये चूँकि स्थायी रूप से ही एक जगह कृषि कार्य नहीं कर रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि इनका जो उद्देश्य है, महत्वपूर्ण उद्देश्य, वो अधिक से अधिक मात्रा में उत्पादन करना और अपने परिवार के सदस्यों का जीवन यापन करना होता है।
अब हम देखते हैं कि इस जीवन यापन कृषि या निर्वहन कृषि की क्या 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 विशेषताएँ होती हैं। तो पहला हम ये देखेंगे कि जहाँ पर भी जीवन यापन कृषि की जाती है वहाँ पर के जो खेत होते हैं वो प्रायः छोटे आकार के होते हैं। साथ ही साथ जब कृषि कार्य किया जाता है तो वहाँ पर छोटे-छोटे औजारों का प्रयोग किया जाता है, या हम ये कहें कि परंपरागत ढंग से कृषि कार्य किया जाता है। उसमें किसी भी प्रकार के उन्नत बीज या नवीन तकनीक का प्रयोग नहीं होता, क्योंकि ये छोटे किसान होते हैं जो आर्थिक रूप से थोड़े पिछड़े हुए होते हैं और चूँकि पूंजी का इनके पास अभाव होता है, इसलिए जो भी औजार या जो भी तकनीक इनके पास उपलब्ध होती है वही परंपरागत तकनीक ही ये उपयोग में लेकर आते हैं। अब हम देखते हैं कि यहाँ पर जो कृषि कार्य किया जाता है वो अधिकतम उत्पादन लेने के लिए ही किया जाता है, या ये कोशिश की जाती है कि वो जितनी भी भूमि उनके पास उपलब्ध है उन्हें उसमें से अधिक से अधिक उत्पादन प्राप्त किया जाए। अब नेक्स्ट इसका देखते हैं, अधिकांश जो उपजाऊ भूमि है वहाँ पर कृषि कार्य ही किया जाता है, क्योंकि हम इस चीज़ को बार-बार बोल रहे हैं, इस कृषि का प्रमुख उद्देश्य जीवन यापन या अधिकतम उत्पादन करना होता है। तो खेत भी इनके पास प्रायः छोटे आकार के ही होते हैं, तो ये अधिक से अधिक उस क्षेत्र में कृषि का कार्य ही करते हैं। इसलिए इस प्रकार की कृषि में हम देखेंगे कि जो चारागाह भूमि होती है उसका अभाव देखने को मिलता है। अब प्रमुख रूप से जीवन यापन कृषि होने के कारण हम देखेंगे कि यहाँ पर खाद्यान्न फसलों के उत्पादन को या खाद्यान्न फसलों की कृषि को ही प्राथमिकता दी जाती है, क्योंकि उन्हें अपनी उदर पूर्ति करना है। लोगों जो कृषक परिवार है उसे अपने परिवार के सदस्यों का जीवन पालना होता है, तो प्रमुख रूप से ये खाद्यान्न का ही उत्पादन करते हैं और कोशिश करते हैं कि इतना अधिक उत्पादन वो कर पाएं जिससे अपने परिवार के सदस्यों की उदर पूर्ति संभव हो सके। अब हम देखते हैं कि हमारे भारत के अधिकांश क्षेत्रों में परंपरागत ढंग से जीवन निर्वाह कृषि जो है वो की जाती है। अब इसमें कौन-कौन से क्षेत्र आते हैं, तो प्रमुख रूप से हमारा मध्य प्रदेश है, छत्तीसगढ़ है, पूर्वी उत्तर प्रदेश की हम बात करें या बिहार की बात करें तो ये ऐसे क्षेत्र हैं या ऐसे राज्य हैं जहाँ पर जीवन निर्वाह मूलक कृषि जो है वो की जाती है और इन क्षेत्रों में यहाँ की जो कृषक जनसंख्या है वो प्रत्यक्ष रूप से इसी कृषि पर निर्भर होती है।
कृषि के दूसरे प्रकार की हमने बात की थी, व्यापारिक कृषि। तो जब भी कृषि कार्य जो है वो व्यापार करने के उद्देश्य से किया जाता है या आ, उस कृषि में ऐसी फ़सलें उगाई जाती हैं जिनका व्यापारिक महत्व हो या हम उसे अपने देश से, अपने क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र की तरफ़ निर्यात करते हैं व्यापार करने के उद्देश्य से, लाभ कमाने के उद्देश्य से, तो उसे हम व्यापारिक कृषि जो है कहते हैं। व्यापारिक कृषि की महत्वपूर्ण विशेषता ये होती है कि इसमें खाद्यान्न फ़सलों के उत्पादन की जगह नकदी फ़सलों के उत्पादन को महत्व दिया जाते हैं। और फ़सलों का उत्पादन भी, या हम ये कहें कि कृषि कार्य भी जो है वो प्रमुख रूप से निर्यात करने के उद्देश्य से ही किया जाता है। यहाँ पर आप दोनों में अंतर समझ सकते हैं। हमने देखा था जो जीवन निर्वाह मूलक कृषि या निर्वहन कृषि की हमने जो बात की थी वो प्रमुख रूप से जीवन यापन करने के उद्देश्य से किया जाता था, इसलिए वहाँ पर खाद्यान्न फ़सलों को प्रमुख रूप से प्राथमिकता दी जाती थी और अधिकतम उत्पादन लेने के प्रयास किए जाते थे। लेकिन यहाँ पर जो हम व्यापारिक कृषि की बात कर रहे हैं तो हम ये देख रहे हैं कि व्यापारिक कृषि जो है वो प्रमुख रूप से व्यापार के उद्देश्य से की जा रही है। व्यापार मतलब लाभ कमाने के उद्देश्य से। तो इसमें जो नकदी फ़सलें होती हैं जिन्हें हम दूसरे क्षेत्रों या दूसरे देशों की तरफ़ निर्यात करेंगे तो निर्यात करने से हमें लाभ जो है वो प्राप्त होगा, पूंजी की प्राप्ति होगी। तो प्रमुख रूप से इसमें नकदी फ़सलें जो हैं वो उगाई जाती हैं। इसमें खाद्यान्न फ़सलों का भी यदि उत्पादन किया जाएगा या किसी भी प्रकार के फ़सलों का यहाँ पर जब उत्पादन होता है तो उसका महत्वपूर्ण उद्देश्य निर्यात करना ही होता है। कौन-कौन सी विशेषताएँ होती हैं इस व्यापारिक कृषि की, इसकी हम बात कर लेते हैं। इसमें कृषि की जो आधुनिकतम पद्धतियाँ हैं वो प्रयोग में लाई जाती हैं, मतलब नई नवीन तकनीक को एडॉप्ट किया जाता है। कृषि का जो उत्पादन है वो बड़े पैमाने पर और व्यापार के उद्देश्य से किया जाता है। हमने निर्वहन कृषि में देखा था कि उसमें खेतों के जो आकार हैं वो छोटे होते थे क्योंकि उसमें छोटे कृषक शामिल थे। चूँकि ये व्यापार के उद्देश्य से किया जा रहा है और नवीन तकनीक नवीन तकनीकों को या आधुनिक पद्धतियों का प्रयोग किया जाएगा तो इसके लिए हमें बड़े आकार के खेत की, बड़े आकार के भूखंड की आवश्यकता होती है। अब एक और विशेषता हम इसकी देखते हैं। आधुनिक कृषि पद्धति का प्रयोग तो इसमें होता ही है और इसके लिए सभी प्रकार के जो उत्तम प्रकार के बीज हैं, उत्तम खाद हैं, या हम उर्वरक की बात करें, नवीन मशीनों की बात करें, आधुनिक मशीनों की, तो ये सभी इस प्रकार की कृषि में प्रयोग में लाए जाते हैं।
हमने बात की ही है कि इसमें खेतों का आकार बड़ा होता है, बड़े भूखंड पर की जाती है ये कृषि। और प्रमुख रूप से आ, हम रोपण कृषि या बागाती कृषि, ट्रक फ़ार्मिंग, डेयरी फ़ार्मिंग, इस प्रकार की जो कृषि पद्धतियाँ हैं ये व्यापारिक कृषि के अंतर्गत ही आती हैं। अब हम भारत में बात करें तो भारत में मुख्य रूप से हम देखेंगे कि कहवा है, चाय है, कपास है, गन्ना है, ये सभी जो फ़सलें हैं ये प्रमुख रूप से व्यापार के उद्देश्य से की जाती हैं और हमें पता है कि ये नकदी फ़सलें होती हैं। तो चाहे हम बात कर लें पश्चिम बंगाल में जूट और रबड़ की, आसाम में चाय की बात कर लें, उत्तर प्रदेश, कर्नाटक, तमिलनाडु में हम गन्ने के उत्पादन की बात कर लें, कहवा के उत्पादन की बात कर लें, तो ये सभी व्यापार के उद्देश्य से की जाती है। और बच्चों, आपको पता होना चाहिए कि हमारे यहाँ जितनी भी अच्छी किस्म, अच्छी क्वालिटी का ये सारा जो उत्पादन होता है, ये देश में उपभोग के लिए बहुत कम बचता है, क्योंकि इसका जो पूरा अधिकांश हिस्सा है वो विदेशों को निर्यात कर दिया जाता है और निर्यात करने से हमें विदेशी पूंजी जो है वो प्राप्त होती है। अब हम भारत में देखें तो भारत में मध्य प्रदेश है, उत्तर प्रदेश, असम है, केरल है, पश्चिम बंगाल की हम बात करें, तमिलनाडु या कर्नाटक की बात करें तो आ, इसके साथ साथ उत्तरी राज्यों में पंजाब और हरियाणा, ये सभी ऐसे राज्य हैं जहाँ पर व्यापारिक कृषि को अधिक महत्व जो है वो दिया जाता है। और इसीलिए यहाँ पर बागानी या रोपण कृषि और ट्रक फ़ार्मिंग जैसी कृषि पद्धतियों की अधिकता मिलती है या उसका जो है अधिकांश हिस्सा इसी प्रकार की कृषि का प्रयोग किया जाता है। अब हम कृषि का तीसरा प्रकार शुष्क कृषि या हम जिसे ड्राई फ़ार्मिंग के नाम से भी जानते हैं, इसके विषय में बात करते हैं। शुष्क कृषि भारत के उन क्षेत्रों में की जाती है जहाँ पर जो खेती है या कृषि जो है वो वर्षा के जल पर निर्भर करती है। और वर्षा के जल पर निर्भर तो करती ही है, लेकिन इसमें एक महत्वपूर्ण बात यह होती है कि इन क्षेत्रों में बारिश की मात्रा या वर्षा का जो प्रतिशत है वो भी कम होता है। हम ऐसे क्षेत्र देखेंगे जहाँ पर लगभग 30 से 75 सेंटीमीटर जिन भी क्षेत्रों में वर्षा होती है या वर्षा की मात्रा होती है, उन क्षेत्रों में शुष्क कृषि की जाती है।
और चूँकि ये वर्षा के पानी पर, वर्षा के जल पर डिपेंड होती है, निर्भर होती है, इसीलिए हम इसे बारानी या वर्षाधीन खेती भी कहते हैं। इन क्षेत्रों की एक महत्वपूर्ण विशेषता और होती है कि हमने बात की कि यहाँ पर वर्षा की मात्रा तो कम होती ही है और साथ ही साथ वर्षा का जो जल है वो यहाँ पर इकट्ठा नहीं हो पाता। तो ऐसे क्षेत्रों में यहाँ पर ये कृषि की जाती है। फिर हम बात करें गुजरात है, आपका पश्चिमी राजस्थान की बात कर लेते हैं हम, और इसके साथ ही साथ मध्य प्रदेश का कुछ हिस्सा, इन सभी क्षेत्रों में इस प्रकार की कृषि की जाती है। अब हम ये देखते हैं कि हमारी आ, हमारा जो भारत है वहाँ पर आ, जो बारानी खेती का प्रतिशत है वो कुल खेती योग्य जितनी भी भूमि है उसका लगभग सत्तर प्रतिशत जो हिस्सा है वो बारानी खेती या वर्षाधीन खेती के अंतर्गत आता है। हम देखते हैं कि देश में फसल वाले क्षेत्र जो हैं, कुल कृषि क्षेत्र, वो लगभग 14 करोड़ 20 लाख हेक्टेयर हैं और इसमें से हम देखेंगे कि 10 करोड़ 20 लाख हेक्टेयर भूमि जो है वो बारानी खेती या वर्षाधीन खेती के अंतर्गत आती है। इन क्षेत्रों में जो औद्योगिक दृष्टि से महत्वपूर्ण फसल होती है, चाहे हम बात कर लें मूंगफली है, कपास है, ज्वार, बाजरा या हम मक्का की बात करें, इस प्रकार के जो मोटे अनाज हैं और औद्योगिक दृष्टि से महत्वपूर्ण हमने बात की कपास और मूंगफली, तो इस प्रकार की जो फसलें होती हैं इनका एक बहुत बड़ा हिस्सा हमें इसी प्रकार की कृषि भूमि से प्राप्त होता है। हम देखते हैं कि जो बारानी खेती या शुष्क कृषि वाली जो भूमियां हैं उनके विकास के लिए सरकार के द्वारा आठवीं योजना के अंतर्गत राष्ट्रीय पंधारा विकास कार्यक्रम जो है वो लागू किया गया। पंधारा क्षेत्र एक ऐसा भौगोलिक क्षेत्र है जिसमें होकर पानी एक खास स्थान पर एकत्र हो जाता है। हम इसे ऐसे समझ सकते हैं कि भारत में जो शुष्क कृषि वाले जो क्षेत्र होते हैं, छोटी-छोटी नदियां या छोटे-छोटे जो नाले हैं, उन सभी का जल एक खास स्थान पर एकत्र किया जाता है, इकट्ठा किया जाता है और फिर उस क्षेत्र से अलग-अलग स्थानों पर उस एकत्र जल का हिस्सा जो है वो भेजा जाता है जरूरत के हिसाब से।
तो इस कार्यक्रम में आठवीं योजना के अंतर्गत हमने बात की कि ये जो राष्ट्रीय पंधारा विकास कार्यक्रम लागू किया गया, इसके माध्यम से जहाँ पर सिंचाई की आवश्यकता है, जल की आवश्यकता है कृषि के लिए, उन स्थानों पर इस योजना के अंतर्गत जल को भेजने की जो सुविधा है या हम कहें कि ये कार्यक्रम के माध्यम से उस, उन स्थानों तक जल को पहुंचाया जाता है। अब हम देखते हैं कि कोई भी जो कृषि कार्य है, जहाँ पर भी कृषि कार्य की जा रही है, तो अधिक उत्पादन जब हमको चाहिए तो अधिक उत्पादन के लिए हमको जल की आवश्यकता होती है, उस भूमि में नमी की आवश्यकता होती है। तो हमने बात की थी कि भारत के ऐसे पूरे हिस्से जहाँ पर लगभग 30 से 75 सेंटीमीटर के मध्य वर्षा होती है, वहाँ पर हमें, हम देखेंगे कि वहाँ पर की भूमि में नमी का अभाव होता है, क्योंकि हाँ, वर्षा का कम जल जो है इन क्षेत्रों को प्राप्त होता है। चाहे हम बात कर लें आपके दक्षिण हरियाणा या पूर्वी राजस्थान की बात करें, गुजरात और पश्चिमी घाट के कुछ हिस्से, पश्चिमी घाट के पूर्वी हिस्सों की हम बात कर लेते हैं जो लगभग वृष्टि छाया प्रदेश के अंतर्गत आते हैं और जहाँ पर सूखाग्रस्त क्षेत्र हम इन, इन भागों को कह सकते हैं। तो ये ऐसे ही क्षेत्र हैं जो आपके बारानी खेती या शुष्क कृषि के अंतर्गत आते हैं।